Hey guys, welcome back to my channel वीडियो के टाइटल से आप लोगों को क्लियर हो गया होगा कि आज का वीडियो किस पे है So guys, आज में आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ Mama Earth Upton Face Mask का रिव्यू Yes, I am too late for this review But मुझे थोड़ा सा डर लग रहा था इस प्रोड़क्ट को यूज करने के लिए Just because मेरी sensitive skin है और इससे पहले जब मैंने Mama Earth Upton Face Wash का रिव्यू दिया था उसको मैंने जब यूज किया था तो मेरे बहुत सारे pimples हो गय थे तो मुझे लग रहा था क्या पता यह प्रोड़क्ट भी मैं यूज करूँ तो मेरा चहरा वापस से खराब ना हो जाए pimples ना हो जाए तो यह सोचके मैं थोड़ा avoid कर रहे थी इसको But मुझे बहुत सारी request आई थी कि deep please इसका एक बारा preview share करो तो yes मैंने इसको finally purchase कर लिया So आपको बता दू this is not a sponsor video मैंने पने पैसो से मंगवाया है brand ने नहीं बेजा मुझे and मेरा चैनल को इतना बड़ा भी नहीं है कि Mama Earth मुझे अप्रोच करेगा product बेजेगा So yes जो भी review होगा एकदम honest होगा So guys let me clear first मेरी skin oily and sensitive है तो अभी मैं आप लोगों को बताऊंगी कि मेरी skin पेसने कैसे work किया था तो पहले आपको बता दू यह इस तरह के cardboard packaging में आता है same जिसे mama earth के other products आते है same this is mama earth upton face mask with saffron turmeric and apricot oil तो सबसे अच्छी बात इसकी है कि बहुत सारे mask कैसे होते है कि oily skin वाले use कर सकते है but dry skin वाले बहुत ज़्यादा dry हो जाती है इनकी skin but जब मैंने face mask को use किया था तो literally guys मुझे ऐसा feel हुआ कि आपकी skin अगर dry भी है तो भी product लगाने के बाद आपको बिल्कुल dry नहीं लगता है बिल्कुल skin आपकी खिषती नहीं है यह जो claim करते हैं this is for skin lightening and brightening इसको लगाने के बाद instant आपका face आपको इदम lighten up लगता है brightening look आता है this is paraben and silicone free product dermatologically tested है and this is with bio actives price skip अगर मैं बात करूँ तो this is 499 approximately 500 का product है quantity is 100 grams 2 साल आपको इसकी shelf life मिलती है इसको आपको use कैसे करना है वो steps लिखे में है normal आपको अपना face wash करना है clean करना है अपना face and then आप इसको अच्छे से spread कर लीजिए एक layer लगा लीजिए अपने face की 15 minutes आपको इसको रखना है और आपको अच्छे से scrubbing करते हुए अपने face को वाश करना है तो पहले आपको अच्छे से scrub करना है उसके तुरू पूरा जो भी mask वो निकल जाएगा and then आप इसको normal water से wash कर लीजिए मैंने इसको जब first time use किया था तो मैंने normal पानी से ही wash कर लिया था तो बहुत sticky sticky लगा मतलब आपको तो बहुत time लगता है उसको निकालने के लिए च्यूकि इसका जो paste है वो बहुत fine सा है तो आपकी skin पे बहुत अच्छे से चिपक जाता है and then आप उसको water से निकालोगे तो बहुत time लगता है तो better लिए कि scrub करते वे निकालो तो जो भी आपकी dead skin है वो भी उसके साथ निकल जाती है next guys यह men and women दोनों यूज कर सकते है this is unisex product so guys यह आपकी anti-aging वाली problems को दूर करता है आपकी skin को lighten up करता है brighten up करता है बहुत सारी key ingredients इनोंने डाले में है key ingredients means इनोंने कुछ-कुछ ingredients बताया है सारे ingredients नहीं बताया है तो वो चीज मुझे अच्छी नहीं लगी अगर आप product पे ingredients लिख रहे हो तो make sure कि आप सारे ingredients लिखो तो basic जो ingredients है that coconut butter, apricot oil, papaya extract, basil oil, peppermint oil, cucumber extract, mulberry extract, turmeric and और भी बहुत सारे other oils and chemicals है but chemicals इसके अदर skin loving chemicals है जो आपकी skin को बिल्कुल भी harm नहीं करते हैं तो यह सारे ingredients है इसमें this is for all skin type तो अगर आपकी sensitive skin है तो भी आप इसको use कर सकते हो and yes, मैं धी sensitive skin है और मैंने इसको use किया था मुझे कुछ भी इसका problem नहीं आई थी इसको लेके as face wash है उसको लेके मुझे प्रॉब्लम्स आई थी बट इसको लेके मुझे बिल्कुल प्रॉब्लम नहीं आई yes, यह इसकी outer packaging है inner packaging की पात करें तो normal container आता है mama art का वैसा है इसके साथ आपको एक spatula भी मिलता है apply करने के लिए but better है आप अपनी finger की help से इसको apply करो तो बहुत अच्छे से वो लगता है face पे guys see this बहुत fine सा paste आपको मिलता है light brown color का and fragrance की अगर में बात करूँ तो एकदम chandan वाली जो खुश्बो आती है वो है इसकी fragrance chandan and kesar वाली एकदम natural fragrance हम बोल सकते है इसको and इसकी consistency में आपको बता हूँ तो this is see this बहुत ही fine consistency है और easily आप अपनी एक layer लगा सकते हो face पे guys आपको normal अपना face wash करना है अच्छे से clean रहना चाहिए कोई भी moisturizer या oil वगर है नहीं रहना चाहिए face पे then आपको एक fine सी layer लगानी है आपको उसको 15 minutes लगना है and then उसके बाद आप इसको अच्छे से scrub करते हुए wash कर लीजिए मेरा experience था इसको लगाने के बाद मुझे बहुत अच्छा लगा थोड़ा सा आपको sensation या ऐसा feel हो सकता है कि कुछ tingling हो रही है आपके face पे but as such tension लेने की बिलकुल बात नहीं है मेरे को भी feel हुआ था but wash किया then normal हो गया face आपका तो कुछ जो इसके अंदर ingredients है वो थोड़ा सा अपना work करते है तो maybe शयद आपका face आपको थोड़ा सा लग सकता है कि कुछ sensation हो रहा है so yes इसको 15 minutes तक मैंने रखने के बाद wash किया था and now you can see my skin एकदम जो instant brighten up look आता है आपका face का वो एकदम आचाता है आप चाहो तो इसको कोई भी party function में जा रहे हो कोई function है उससे पहले आप लगा लो आपका face एकदम खिल उठेगा बहुत natural सा बहुत brightening look आता है you can see this guys I love this product and this is one of my favorite product of mama art मुझे literally guys बहुत अच्छा लगा so guys इसको आप week में two times लगा सकते हो मैंने इसको जब से मेरे पास आया है week में दो बार लगा रही हूँ and this is my fifth time मुझे बहुत अच्छा लगा इसका result I must say कि हल लड़की के पास यह वाला product होना चाहिए मैं 100% recommend करूंग इस product को लेके मुझे बहुत अच्छा लगा and I hope आप लोगों के लिए भी बहुत अच्छा रहे but जो भी था guys मेरा honest review था मेरा honest experience था जो मैंने आप लोगों के साथ share किया बहुत instant result देता है like एक बार में आप इसको apply करोगी उसी time आपको इसका result मिल जाता है so yes guys ये था आज का review I hope आप लोगों के लिए useful रहा होगा आप लोगों को अच्छा लगा होगा लगा है तो please video को like करना ना भूले and अगर channel पे नए हो तो please subscribe करना भी ना भूले so guys मिलते हैं next video में till then